तो फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बेबी झींगा की सब्ज़ी, जो कि एकदम परवल को फेल कर देगा। बच्चों को बदल बदल के, हम लोग को भी, बड़े को भी बदल बदल के खाने में बहुत मज़ा आता है। तो चलिए पहले बनाना शुरू करें, करते हैं। यहाँ पे बेबी झींगा हम लिए हैं आधा किलो, दो टमाटर, दो प्याज, हरी मिर्चें पाँच से छः, लहसुन की कलियाँ बीस ठो। सभी को आगे पीछे से हिस्सा हम कट कर देंगे। थोड़ा हार्ड है तो इसको हल्का हल्का हम लोग छीलेंगे, लेकिन गूदा बिल्कुल नहीं निकालेंगे, सिर्फ हल्का हल्का ही छीलेंगे पार्ट, ताकि आसानी से सीज जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अभी झींगा का सीज़न है, हर तरह से बाज़ार में झींगा आ रहा है, क्योंकि बरसात में झींगा बहुत ज़्यादा फलता है, इसलिए जब लाएँ ताज़ा लेते आएँ, हर तरह से इसे बनाना शुरू करें। बहुत प्रकार का इसका सब्जी बनता है, चटनी बनता है, दाल में डाली, किसी चीज़ में डाली, बहुत ही पौष्टिक होता है और काफ़ी गुण इसमें होता है, हेल्दी भी है खाने में। बच्चे बड़े सभी को खिलाना चाहिए। इस तरह से ऊपरी का हिस्सा हल्का हल्का सा हम छील रहे हैं, क्योंकि थोड़ा हार्ड है ऊपर का पार्ट। अच्छा से छील लेंगे, उसके बाद धो लेंगे, तभी इसको फिर हम लोग कट करेंगे। कट करने के बाद पानी में बिल्कुल मत डालिएगा, क्योंकि इसे अंदर पानी चला जाता है। बहुत ही चटपटा रेसिपी इसका बन के तैयार होगा। इसके आग सामने तो परवल की सब्ज़ी भी फेल है, एकदम बहुत ही टेस्टी लगता है, क्योंकि इसमें एक भी बीज नहीं रहता है। बहुत लोगों को बीज पसंद नहीं रहता तो परवल थोड़ा बीज निकाल के खाते हैं, लेकिन इसमें एक भी बीज नहीं है। इस तरह से बनाइएगा तो स्पाइसी थोड़ा चटकदार बहुत ही अच्छा लगेगा बना कर खाने में। हर तरह से इसका सब्ज़ी बना सकते हैं आप और पूरे परिवार के साथ खा के एंजॉय कर सकते हैं। इस तरह से देखिए एक एक झींगा हम लोग छील लिए हैं, अच्छा से धो लिए हैं, सारा पानी सुखा दिए। बीच से ही चार कट में इसका टुकड़ा करेंगे और बीच से इसको चीर दिए बस, और बीच से हिस्सा नहीं करेंगे, सिर्फ इस तरह से रखेंगे चार टुकड़ा करके। इसमें सारा ग्रेवी अंदर तक चला जाएगा। पूरा मत कट कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत आसानी से गल जाता है। थोड़ा खड़ा रह खड़ा रहेगा तो परवल जैसा लगेगा खाने में। इस तरह से सारे को कट कर दिए। अगर काफ़ी बड़ा रहेगा तो बीच से सिर्फ कट कर दीजिएगा, लेकिन इस तरह से चार टुकड़ा कीजिएगा, मैं तो चार चीरा लगाइएगा, इससे ज़्यादा नहीं। चलिए अब कढ़ाई गर्म करते हैं, उसमें तेल डालते हैं। तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छा से गर्म होने दीजिए। तो उसमें मेथी का फ़ोरन देंगे, छोटा सा छोटे चम्मच से आधा चम्मच मेथी डाल दिए। जैसी मेथी चटक जाए तेज़पत्ता डाल देंगे। दो तेज़पत्ता यहाँ पे दिए हैं। हरी मिर्चा को कट कर दिए, बीच से चीरा लगा दिए हैं, वो डाल देंगे। और प्याज डाल दे रहे हैं, प्याज को अच्छा से भूनेंगे। अगले वीडियो में जो हम बनाए थे बंडा का स्पेशल सब्जी, उसमें जो सारे मसाले हम रोस्ट करके दिखाए तो काफ़ी मसाला मेरा बच गया है। तो ये मसाला हम इसमें डाल देंगे, जीरा, गोलकी, धनिया पाउडर सभी रोस्ट करके रखे हैं, वही इसमें डाल देंगे। नमक डाल देंगे ताकि सारे मसाले हम लोग का अच्छा से प्याज भून जाए, जल्दी से गल जाए। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें, इसे कुछ देर के लिए ढक देंगे ताकि सब प्याज अच्छा से गल जाए। नमक डालने से प्याज में पानी छोड़ेगा, वो जल्दी गला देता है प्याज को। और कम तेल में बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बन के हम लोग का रेडी हो जाएगा। इस तरह से देखिए कलर चेंज हो गया है, आधा प्याज हम लोग का गल चुका है, कम गया है। अगर आप तीखा नहीं खाना चाहते हैं तो कम तीखा बनाएँ। यहाँ पर एक दो ही हरा मिर्चा डालिएगा, लेकिन झींगा थोड़ा मीठा होता है तो तीखा ही सब्ज़ी अच्छा लगता है चटपटा। इसमें लहसुन हम दिखाए थे जो को पीस दिए हैं और टमाटर को पतला पतला कट कर दिए, वो डाल दे रहे हैं। और तेज़ आँच पे ही टमाटर को हमें गलाना है, हल्दी पाउडर दे रहे हैं कलर आने के लिए। अब धनिया पाउडर दे रहे हैं और सभी को अच्छा से हम भूनेंगे जब तक कि सारे प्याज, टमाटर और प्याज गल ना जाए अच्छा से। इस तरह से हम लोग भून लेंगे, उसके बाद इसको ढक्कन से ढक देंगे ताकि जल्दी से सारे गल जाएँ टमाटर प्याज। कुछ देर बाद इसे फिर से उठा के देखेंगे अच्छा से गल रहा है, पानी बिल्कुल नहीं छोड़ा है और ना तो पेंदी में चिपक के जल रहा है। इस तरह से मिला देंगे फिर से। हल्का से मिक्स कीजिएगा, इसे टमाटर प्याज दोनों गल जाएगा, आपस में मिल जाएँगे। फिर से हल्का सा हम ढकेंगे कुछ देर के लिए। छः से सात मिनट ही हम मसाला भुनेंगे, बहुत ही अच्छा से रेडी हो जाएगा मसाला इतना देर में भुना कर। फिर से हम लोग छोलनी के साथ ऐसे ऐसे कूचेंगे। कूचने से सब प्याज टमाटर सब अच्छा से गल जाते हैं, आपस में एकदम मिल के लटपटा जाएगा। हल्का सा पानी दे देंगे ताकि अच्छा से मसाला आपस में मिल जाए। और फिर से इसे कुछ देर के लिए ढक देंगे। ढकने से मसाला का खुशबू एकदम बरकरार रहेगा और बहुत अच्छा खुशबू भी आता है। अच्छा से फिर उघारेंगे ढक्कन और देखेंगे कहीं हम लोग का मसाला अच्छा से भुना रहा है कि नहीं। अच्छा से मसाला भुना चुका है। इसमें सारे बेबी झींगी हम डाल दे रहे हैं। इस तरह से खड़ा खड़ा सब्जी बनाएँगे ना बेबी झींगा का तो एकदम बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में, क्योंकि ये गलेगा बिल्कुल नहीं, इसमें सारा ग्रेवी अंदर तक चला जाता तो बहुत ही मज़ा आता है खाने में। इस तरह से ढक ढक के हम कुछ देर इसे भूनेंगे अच्छा तरह से, क्योंकि झींगा में से पानी छोड़ता है। देखिए धीमा धीमा पानी छोड़ा, अच्छा से भुना भी रहा है। इसमें जीरा पाउडर, गोलकी पाउडर, धनिया पाउडर सब मसाले पड़ेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर भी है। सब एक मसाला जो रोस्ट किए थे वो सब डाल देंगे आधा आधा चम्मच भर के। आपके पास रोस्ट मसाला नहीं है तो आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गोलकी पाउडर। अगर तीखा कम खाना चाहते हैं तो बिल्कुल लाल मिर्च मत डालिएगा, इतना में अच्छा काफ़ी तीखा हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर कलर आ रहा है, आपस में मिलजुल के एकदम अच्छा से ग्रेवी भी तैयार हो रहा है, लटपटा रहा है आपस में।
बहुत शानदार सब्ज़ी बन के रेडी होगा, एकदम लटपट जैसा। मसाला भुना चुका है, सिर्फ़ हम लोग का झींगा भुना रहा है। इसमें रोस्ट की हुई देखिए मसाला हम लोग डाल दे रहे हैं, डेढ़ चम्मच भर के, क्योंकि इसमें सारे टेस्ट और सारे फ्लेवर मसाले में है। अगले वीडियो में आप जाके देखिएगा किस तरह से मसाला भुने थे, यूट्यूब पर डाला हुआ है। इसमें धनिया पत्ता कट करके हम डाल दे रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। अच्छा से मिला देंगे। अगर आप बहुत सूखा सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो ढक ढक के भुनिएगा तो ये बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगा। लेकिन हम इसमें थोड़ा सा ग्रेवी लगाएँगे। ढक्कन हटा के देखिए फिर से देख रहे हैं। हल्का सा गर्म पानी डालेंगे, बस ज़्यादा नहीं पानी डालना है, एकदम थोड़ा ही डालना है। छोटी गिलास से आधा गिलास हम लोग पानी डाले हैं, गर्म पानी। और ढक के इसे पाँच मिनट हम लोग पकाएँगे। पाँच मिनट में एकदम काफ़ी सब्ज़ी अच्छी सी लटपट हो गई, क्योंकि झींगा पहले से सीज चुका था और सारे मसाले अच्छा से भुना चुके थे हम लोग का। ये बहुत ही जल्दी सब्ज़ी बन के रेडी हो जाती है। पाँच से छः मिनट हम लोग का हो चुका है, एकदम गाढ़ा ग्रेवी बन चुका है जैसा हम लोग को चाहिए। लास्ट में थोड़ा सा गर्म मसाला डालेंगे, छोटी चम्मच से आधा चम्मच। कुछ देर के लिए इसे ढक देंगे एक मिनट के लिए। बेबी झींगा बनाने का सब्ज़ी का रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दे, शेयर करें, कमेंट में बताएँ कि आपको बेबी झींगा का सब्ज़ी कैसा लगा। हर तरह के सब्ज़ी हम लोग को खाना का चाहिए क्योंकि हमारे हेल्थ के लिए सब्ज़ी ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। पिज़्ज़ा बर्गर तो साइड का चीज़ है, लेकिन हम लोग काफ़ी सब्ज़ी ही मात्रा में चावल के साथ, रोटी साथ, रात में हर समय तीनों टाइम सब्ज़ी के ही हम लोग खाते हैं। कभी कभी स्नैक्स वगैरह लेते हैं, इसलिए हर तरह के सब्ज़ी बनाएँ, इंजॉय करें पूरे परिवार के साथ। अब झींगा का, बेबी झींगा का सब्ज़ी बन के रेडी हो गया, अब सर्व करते हैं। चलिए अब दिखाते हैं, हम इसे रोटी के साथ खाना पसंद करते हैं तो अब हम रोटी के साथ खा रहे हैं। आप चावल के साथ खाना पसंद करते हैं, चावल के साथ खाइए, चावल पराठा किसी के साथ खा सकते हैं आप। देखिए कितना सुंदर से बन के रेडी हो गया, एकदम खड़ा खड़ा सब्ज़ी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इस तरह से खाइए।